दोस्तों rajma chawal चीज़ ही ऐसी है कि भूख ना भी लगी हो तो भी पेट के किसी कोने में इसके लिए जगह निकल ही आती है। और आपको लगी हो कड़ी भूख और सामने आ जाए rajma chawal की प्लेट, फिर तो पूछिए ही मत। आज हम ऐसे rajma की रेसिपी लेकर आए हैं जो बनाने में बहुत ही आसान है और स्वाद में बहुत ही ज़बरदस्त है। इसको बिना भूख के भी आप उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें और वीडियो को लाइक व शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें। तो हमने यहाँ पर लिए हैं करीब दो कप rajma. इसको धोकर रात में भिगो दिया था। इसको चार पाँच घंटे के लिए भिगोना काफ़ी है। अब इसको प्रेशर कुकर में डालकर छः से सात सीटी आने तक पकाएंगे। तो देखिए कुकर की भाप निकल चुकी है और अब rajma को एक बाउल में निकाल लेते हैं। और यहाँ पर हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। इसमें एक छोटा चम्मच जीरा, दो तेज़पात, एक इंच दालचीनी, दो बड़ी इलायची, पाँच लौंग, दस ग्यारह काली मिर्च और जावित्री का फूल लिया है। और अब हम दस बारह लहसुन की कलियां लेंगे, इनको महीन महीन चॉप कर लेंगे। इसके बाद चॉप करके हरी मिर्च को भी चॉप करेंगे। इसके बाद एक इंच अदरक को भी चॉप कर लेंगे। यहाँ पर हमने मीडियम साइज के चार प्याज लिए हैं, इनको बारीक चॉप कर लेंगे। इसके बाद तीन टमाटर लेंगे, इनको मिक्सी में डालेंगे और इनका पेस्ट बना लेंगे। टमाटर का फाइन पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। और अब हम आधी कटोरी दही लेंगे, इसके ऊपर डाल देंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। दही में इस तरह से मसाले मिलाने से भूनते वक्त या जलेंगे नहीं और इनकी खुशबू बरकरार रहेगी। तो अब गैस चूल्हे पर रख दिया है पैन और इसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून सरसों का तेल। तेल गर्म हो जाए तो प्लेट में लिए हुए सभी खड़े मसाले एक साथ डाल देंगे। इसके तुरंत बाद डालेंगे दो चुटकी हींग, लहसुन भी तुरंत डाल देंगे और साथ ही डाल दें चॉप की हुई हरी मिर्च और अदरक और चलाकर भूनें। और इसके भूनते ही इसमें एक गया प्याज। प्याज को सुनहरा होने तक भूनेंगे और जब यह सुनहरा हो जाए तो इसमें टमाटर का पेस्ट डाल दें।
जब टमाटर भी भुन जाए तो इसमें डाल दें दही के साथ मिक्स किया हुआ मसालों का पेस्ट। इसी कटोरी में लेकर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मिक्स करने के बाद इसको ढककर धीमी आंच पर पकाएंगे। तो देखिए करीब दो मिनट भुनने के बाद मसालों से तेल अलग होने लगा है और बहुत ही बेहतरीन खुशबू आने लगी है। और यही वक्त है जब इसमें डाला जाएगा rajma. इसी के साथ कुटी हुई कश्मीरी मिर्च और स्वादानुसार नमक डाल देंगे। ग्रेवी की थिकनेस एकदम परफेक्ट है। आपको जितनी गाढ़ी या पतली ग्रेवी रखनी है उसी के हिसाब से पानी का प्रयोग करें। तो rajma बनकर तैयार हो चुका है और दो मिनट इसको पकाने के बाद इसको सर्विंग बाउल में पलट लेंगे। तो धनिया के साथ गार्निश करें और गर्मा गर्म rajma chawal का मज़ा लें। साथ में धनिया पुदीना की चटनी, प्याज, अचार और सलाद रख लें तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। चावल के अलावा इनको रोटी, पराठा या पूरी के साथ भी खाएंगे तो आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। तो दोस्तों हमारी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें यहाँ कमेंट करके बताएं। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हमारी नई नई रेसिपी की वीडियोस देखते रहें। इसी के साथ लेती हूँ आपसे विदा, फिर मिलती हूँ किसी जायकेदार और धमाकेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।